श्री विद्याय नमः। meen rashi वाले जातक शनि की साढ़े साती वर्ष 2024 में भी आपके ऊपर रहेगी और ये वीडियो केवल आपके लिए है और शनि की साढ़े साती के बारे में आपको बृहद चर्चा हम करने वाले हैं, बताने वाले हैं कि शनि की साढ़े साती कराने क्या वाली है 2024 में, क्या फल आपको दे सकती है, क्या चिंताएं दे सकती है, अगर दे सकती है तो बचना कैसे है, सब चीज़ें आपको बताएंगे, विस्तृत रूप से बताएंगे, सोच समझ करके आज के वीडियो में हम आपको चर्चा बताने वाले हैं। शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण प्रारंभ हो चुका है meen rashi पर। क्या कराएगी शनि की साढ़े साती, आइए जानते हैं बृहद रूप से। नमस्कार, मेरा नाम है Astro Shivam Pandit. आप सभी का मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shri Vidya Astro में। मित्रों, meen rashi काल पुरुष की कुंडली के अंदर बारहवें नंबर की राशि, जिसके स्वामी हैं, इनके अधिपति हैं देवगुरु बृहस्पति। meen rashi धार्मिक राशि है, पूजा पाठ में संलग्न रहती है, सबकी मदद करना चाहती है, सबका सहयोग करती है, ज्ञानवान होती है, बुद्धिमान होती है, चेष्टावान होती है, बलवान भी होती है, परंतु दया, धर्म और गुण इनके अंदर विशेष रूप से विद्यमान रहते हैं। ये लोग हमेशा दूसरों की सहायता करते हैं, जहां भी इनको जरूरत पड़े वहां पर अपना सब कुछ लगाने से पहले अगर धर्म की बात हो तो ये एक बार भी नहीं सोचते, खुद धर्म के लिए अड़िग होते हैं और कट्टर अपने धर्म के पक्के होते हैं। ये meen rashi वालों का स्वामित्व होता है। हालांकि ये समय आने पर चतुर, चालाक और अपने शत्रुओं को पछाड़ने वाले बुद्धि और विवेक से पछाड़ देते हैं। हाथ पैर लगाने की या चलाने की तो आवश्यकता ही नहीं पड़ती। meen rashi वालों के पास में ज्ञान का इतना पार भंडार होता है कि ज्ञान के बल पर ही सामने वाले को पैरों में झुकाने की सामर्थ्य रखते हैं। परंतु बात जब बात आए शनि की साढ़े साती की, तो सारे तारे और सितारे कोई भी राशियों घूमने लग जाते हैं आसपास, क्योंकि शनि की साढ़े साती का भय और डर ही इतना विद्यमान है समाज के अंदर कि जहाँ इसका नाम सुनते हैं वहीं भय पूरे शरीर में कंपायमान हो जाता है। है शनि की साढ़े साती और शनि का डर, शनि का भय। तो हम जानेंगे शनि की साढ़े साती के बारे में, इसके फलों के बारे में, कब किस समय शनि की साढ़े साती में आपको क्या लाभ मिल सकता है, किन चीज़ों से सावधानी रखनी है। तो बिल्कुल सीधा सटीक सिंपल लैंग्वेज में आपको बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बहुत एंजॉयमेंट के साथ में जानते हैं शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण। meen rashi के जातक, meen rashi वालों के लिए बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं साढ़े शनि की साढ़े साती होती क्या है। साढ़े साती यानी कि जब आप पूरे साढ़े सात साल के लिए शनि महाराज के प्रभाव में आ जाते हो। प्रभाव में तो वैसे भी व्यक्ति रहता है, परंतु ज्योतिष शास्त्र के अंदर हर एक ग्रह की अवधि है, यानी हर एक ग्रह को समय दिया जाता है। ये अब सूर्य का समय है, अब चंद्रमा का समय, अब मंगल का समय, अब बुध का, बृहस्पति का, शनि का, राहु का, केतु का। परंतु एक रूप एक केवल विशेष ग्रह ऐसे हैं सब ग्रहों को समय दिया जाता है महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर के हिसाब से, परंतु एकमात्र नौ के नौ ग्रहों में एक ग्रह ऐसे हैं शनि महाराज, जिनको महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा के अलावा भी एक विशेष समय दिया गया है। किस लिए दिया गया है? जिससे वे व्यक्ति के अच्छे और बुरे कर्मों का हिसाब किताब कर सके, और वह समय होता है पूरे साढ़े सात साल का। इसी के अलावा शनि की ढैया, यानी कि जिसमें ढाई साल के लिए शनि, उसके बारे में बात नहीं करते क्योंकि आपके लिए साढ़े सात ही है। तो साढ़े सात साल के लिए अच्छा या बुरा और उसका बैलेंस करके देना क्या है व्यक्ति को, राशि को, ये निर्णय यानी कि ये फल शनि महाराज की साढ़े साती में होता है। इसीलिए शनि की साढ़े साती पूरे साढ़े सात साल के लिए होती है और meen rashi पर 17 जनवरी 2023 से शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण आरंभ हो चुका है, पहला चरण, और अभी ये मार्च 2025 तक रहेगा। पहला चरण ही आप पे मार्च 2025 तक रहेगा। और उस पहले चरण में ये क्या-क्या कराते हैं आप ही के साथ नहीं, बारह पूरी राशियों में कोई भी राशि ऐसी नहीं है जिसके जीवन में शनि की साढ़े साती ना आए। कोई भी ऐसी एक राशि को ऐसा व्यक्ति नहीं है। ग्रहों की टाइमिंग इतनी सेट है कि एक ना एक समय अवधि में अच्छा बुरा हर प्रकार का समय जीवन में आता ही है। और आता क्यों है? इन्हीं ग्रहों के चलने के माध्यम से वह समय आता है। अब बात करें शनि की साढ़े साती आती क्यों है, जैसे कि मैंने आपको बताया कर्मों को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि अगर आपके परिक्षेत्र में पुलिस ना हो, कोर्ट कचहरी ना हो, तो व्यक्ति फिर आपाधापी अपना मन मर्जी का काम करे और कुछ भी करे, और फिर उसको कोई दंड का तो भय हो ना, क्योंकि वहाँ कोई कोर्ट के कचहरी या केस मुकदमा करने वाला तो है नहीं। तो शनि महाराज का जो भय है वो होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि शनि की साढ़े साती ना हो या उसका भय ना हो तो व्यक्ति फिर अपने मन मर्जी का काम करे, लूटपाट और या दूसरे तरह के गलत काम करे। तो इसीलिए शनि महाराज की साढ़े साती आती है और उसका होना भी बहुत आवश्यक है। और इसके बाद में शनि की साढ़े साती कितने चरण की होती है? तीन चरणों की मेन होती है, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण। समझाते देता हूँ सब कुछ, आज ही समझा देता हूँ। प्रथम चरण, जब शनि ऊपर की तरफ चढ़ते हैं, तीन, बहुत आराम समझना, सब क्लियर हो जाएगा। प्रथम चरण जब थोड़ा थोड़ा ऊपर चढ़ते हैं। द्वितीय चरण जब रुक जाते हैं आकर के टॉप पर, सिर पर, और फिर सिर से बिल्कुल सिर पर ही सीधा चलते हैं, द्वितीय चरण। और तीसरा चरण जब टॉप उनका टाइम कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद में फिर ये नीचे उतरने लग जाते हैं। ये होता है शनि के तीन चरण, पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण। अब आपके लिए शनि महाराज चढ़ रहे हैं, धीरे धीरे अपना प्रभाव बढ़ा रहे हैं, आपके कर्मों को चेक कर रहे हैं, बैलेंस कर रहे हैं, क्या अच्छा कर रहे हो, क्या खराब कर रहे हो, क्या पहले किया है, अब क्या कर रहे हो, और सब कुछ बैलेंस करके आपको हाथों हाथ रिजल्ट देंगे शनि महाराज, हाथों हाथ। आपको धीरे धीरे पता लग जाएगा कि आपके जीवन परिवर्तन आ रहा है, चेंजेस आ रहे हैं आपके जीवन के अंदर। आपके जीवन को संघर्षमय बनाना शुरू कर देंगे अब शनि महाराज।
और अगर बात करें क्या शनि की साढ़े साती खराब ही होती है, तो ऐसा नहीं होता। शनि की साढ़े साती अच्छी भी होती है। शनि की साढ़े साती कई लोगों के लिए इतनी बढ़िया होती है कि उस टाइम पीरियड में वे अपने घर के मकान, दुकान, ऐसो आराम, प्रॉपर्टी और पता नहीं क्या क्या खरीद डालते हैं, क्या क्या बना डालते हैं। परंतु होता किन लोगों के लिए है, जिनके कुंडली में शनि महाराज योग कारक अवस्था में हो और वे दोबारा से कामना करते हैं कि भैया शनि की साढ़े साती दोबारा हमारे जीवन में आ जाए। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि साढ़े साती बुरा ही फल देती है। ये व्यक्ति के कुंडली के ग्रहों की स्थिति पर आधारित होता है कि आपकी कुंडली में ग्रहों की क्या स्थिति है। परंतु ये बात पक्की है कि जीवन को संघर्ष में बना देती है, संघर्षशील बना देती है और व्यक्ति के जीवन में जो अब अब तक उसने नहीं किया उसको साढ़े साती में करना पड़ता है, उसको करा के छोड़ती है शनि की साढ़े साती। तो प्रथम चरण जब शनि महाराज का जब आरंभ होता है तो व्यक्ति के जीवन में इस संघर्षों का आगमन करवाती है, संघर्षों मेहनत करवाती है, जीवन में चिंताएं अवश्य बढ़ती हैं, परंतु इसकी पॉजिटिविटी को जरूर ध्यान रखना। मेरी बात मान लेना, आज यदि आपने ये बात मान ली तो निश्चित तौर पर ये शनि की साढ़े सात नहीं गोल्डन हो जाएगा आपके लिए। इन संघर्षों का ही तो खेल है। जो व्यक्ति अपने आप को अग्नि में ना तपा सका, अग्नि में तप करके ही तो जो सोना वो कुंदन बनता है, अग्नि में तपने के कारण से ही तो निखरता है व्यक्ति। और ये तपस्या करवाते हैं शनि महाराज। ये तपा करके आपको अगर किसी भी परिक्षेत्र में जब बालक उत्पन्न होता है, बच्चा उत्पन्न होता है और गर्भ से वो बाहर निकलता है, तो एकदम परिक्षेत्र में गर्भ से बाहर निकलने के बाद एकदम तुरंत परिक्षेत्र में तो उसको माहौल में एकदम ढलता नहीं है, तो उसको धीरे धीरे डाला जाता है। तो उसको कुछ चीज़ें एकदम बच्चा बाहर निकल के रोता है क्योंकि उसका जो परिक्षेत्र है उसके अनुकूल नहीं था, गर्भ के अंदर वो चुपचाप था। यही अवस्था होती है शनि महाराज की। एक साढ़े सात साल का गर्भ रूपी परिक्षेत्र जिसमें भी व्यक्ति को आदत नहीं है काम करने की, संघर्ष कार्य करने की आदत नहीं है, मेहनत करने की आदत नहीं है, उसको पता नहीं जीवन में चिंता क्या होती है। अगर चिंता नहीं है, जीवन है तो चिंता तो रहेगा ही भैया, अगर जीवन में चिंता नहीं तो कुछ भी नहीं। तो ये शनि की साढ़े साती का प्रथम चरण का फेस होता है कि आपको इंटरेक्ट कराती है चिंताओं से। अगर यदि आप इस चिंता को ना जान सके तो आगे कैसे बढ़ोगे? क्या हर सफल व्यक्ति केवल सीधा सफल हो जाता है? उसके जीवन में बहुत चैलेंजेस होते हैं, बहुत चिंताएं होती हैं, स्ट्रेस होता है, एंजाइटी होती है, परंतु उसका एक मेन उद्देश्य रहता है, साढ़े साती के प्रथम चरण का एक मेन उद्देश्य रहता है कि आपको काम करने की लत सिखाना, आपको संघर्षों से लड़ना सिखाना, आपको चिंताओं को पीछे हट करके, चिंताओं को भूल करके कैसे आपको चिंताओं से आगे बढ़ करके या चिंताओं को फेस करके सामने से सामने कैसे आपको अड़िग होना है, खड़ा होना है, ये चीज़ सिखाती है शनि की साढ़े साती।
प्रथम चरण में आपको पता लग जाएगा अपना कौन है, पराया कौन है। प्रथम चरण में आपको पता लग जाएगा आपको मेहनत अकेले ही करनी है। बहुत कड़वी बात मैं आपको कहने वाला हूँ, मेहनत अकेले ही करनी है, आप ही करोगे। जिस व्यक्ति पर आप सबसे ज़्यादा ये विचार करके चलोगे कि ये व्यक्ति मेरे साथ में आकर के मेरी हेल्प करा देगा या मुझे कुछ अच्छा करा देगा, भ्रम मत पालना बिल्कुल भी। प्रथम चरण में अपने आप ही आगे बढ़ना पड़ता है और धीरे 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 क्लैरिफाई करा देंगे करना क्या है, पूरे साढ़े सात साल में करना क्या है। आपके ऊपर जिम्मेदारी घेरने वाले, आपके ऊपर प्रेशर डालने वाले हैं शनि महाराज। नहीं डालेंगे तो जीवन में कुछ नहीं करोगे। एक होता है कि व्यक्ति समय से पहले ही पंचल हो जाता है। प्रथम चरण में ये बात वास्तविक है। शनि महाराज क्योंकि meen rashi वालों पर बात करें तो मकर, धनु, मकर, कुंभ, मीन, देखिए अब वर्तमान में मकर, कुंभ और मीन तीन राशि पर शनि की साढ़े साती है। इससे पूर्व धनु राशि पर शनि की साढ़े साती थी, उनसे उनको मुक्त कर चुके शनि महाराज, उन्हें मुक्त कर दिया। अब meen rashi वालों को पकड़ लिया। तो meen rashi वालों पर जब तक प्रथम चरण रहेगा तब तक आपको ये थोड़ा सा चिंता तो पैदा करेंगे। अब क्योंकि meen rashi वालों के लिए बात करें तो ये शनि महाराज हैं आपके बारहवें घर में, और बारहवां घर जो कि होता है विदेश यात्रा का, खर्च का घर होता है। हालांकि जिस राशि पर, जिस भाव पर शनि महाराज हो, उसके लिए इनका फल शुभ बताया जाता है। तो ऐसी अवस्था में शुरुआती दौरान, शुरुआती टाइमिंग में, यानी कि मार्च तक अगर मैं कहूँ, मार्च अप्रैल तक शनि महाराज कुछ ना कुछ खर्च बढ़वाएंगे, यात्रा करवाएंगे, कुछ ना कुछ चिंताएं आपको जरूर देंगे या आपको दिशा निर्देश देंगे। आपको घर से बाहर निकलना होगा, मोह माया को त्यागने का आपको कार्य कराएंगे शनि महाराज। साढ़े सात साल की इनकी अवधि है और अभी तो इनका प्रथम चरण ही है। अगर सब कुछ एकदम ही दे दिया तो कैसे करेंगे? तो प्रथम चरण में थोड़ा थोड़ा सा आपको ये प्रभाव डालेंगे। अब क्योंकि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि शनि महाराज की जो तीसरा चरण है, ये आपको प्रथम चरण में मानसिक तनाव जरूर देंगे और घर से बाहर निकाल करके आपको काम पर लगवाएंगे। बहुत ज़बरदस्त मेहनत करना आपको सिखाएंगे, आपको मेहनत की स्ट्रेटजी बनाना, काम की स्ट्रेटजी बनाना और उस स्ट्रेटजी को फॉलो करके काम करना, ये आपको शनि महाराज करवाएंगे शनि शनि की साढ़े साती में। वहीं 2024 के वर्ष में आप काम करने में आप जो दूसरे पर मोहताज होकर के काम करना चाहते हैं या फिर दूसरे की हेल्प लेकर के काम करना चाहते हैं, इसको पूरी तरह से इस मोह को त्याग देना, काम अकेले ही करना, क्योंकि ये साढ़े साती लर्निंग सिखाएगी आपको। अगर आपने लर्निंग सीख ली तो आने वाले सेकंड चरण में ये आपको फर्स्ट चरण में ही आपको तैयार करवा देगी। अगर आपने लर्निंग फेस नहीं करी, सीखना नहीं चालू करा, दूसरों के ऊपर ही सीखे रहे या दूसरों के कि भैया मेरी सहायता कर दो, मेरी हेल्प कर दो, आप करोगे तभी मैं कर सकता हूँ वरना तो कुछ नहीं, तो इस चक्कर में रहोगे तो फिर तो हो लिया काम। तो पहले चरण में ही आपको पूरा पक्का होना, सोने को जैसे भस्म बना करके कुंदन बना देते हैं, ऐसा कुंदन बना देंगे शनि महाराज आपको, यकीन मानना। प्रथम चरण इनका इतना गजब का होता है, इसको आप ऐसे ऐसे एंजॉय करके चलो कि हाँ अगर व्यक्ति के जीवन में चैलेंज नहीं है तो फिर वो व्यक्ति क्या करेगा। तो प्रथम चरण में और क्या होगा, परिश्रम बढ़ने लग जाएगा आपका, आपकी बल बुद्धि मस्तिष्क विवेक चारों तरफ से जागृत हो जाएंगे, सिक्स सेंस खुल जाएगा आपका प्रथम चरण में। चिंता इसमें प्रथम चरण में होता ही यही है कि व्यक्ति जो चिंता स्ट्रेस है वो व्यक्ति का पीछा तो नहीं छोड़ती, उससे निकलने के लिए व्यक्ति को काम के पीछे भागना ही पड़ता है। यानी कि इस पहले ही चरण में आपको थोड़ा भागा भागी शुरू हो जाएगी, परंतु आकस्मिक धन लाभ होता रहेगा। किसी ना किसी रास्ते से, किसी ना किसी कार्य के माध्यम से शनि आपको धन, क्योंकि अगर व्यक्ति का एक रास्ता बंद हो गया पूरी तरह से तो वो आगे कार्य नहीं कर सकता, और शनि को महाराज को आपको काम करवाना है, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा धन लाभ आपको करवाएंगे ताकि आपको वहां से थोड़ा सा लालच हुआ या कुछ भी तो आप अगले काम में लग गए, संघर्ष में लग गए। कोई भी कार्य आपका नहीं रुकेगा प्रथम चरण में ही। परिश्रम काफ़ी करवाएंगे शनि महाराज। किसी प्रकार के कोर्ट केस, मुकदमा, झूठी गवाही आदि में बिल्कुल नहीं फंसना है। पहले ही साफ तौर पर आपको सचेत करके जा रहा हूँ। अगर अवस्था शुरू होती है तो बहुत लंबे, शनि के साढ़े सातवें में जो काम आरंभ होता है, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत ही प्रबल सिम्टम इसका, इस साढ़े सातवें में जो काम आरंभ होता है लंबे समय तक चलता है। कार्य की शुरुआत हो गई, लंबे समय तक चलेगी। कार्य के प्रॉफिट आने शुरू हो गए, लंबे प्रॉफिट्स आपको मिलेंगे, बड़े बड़े प्रॉफिट मिलेंगे। परंतु झूठी गवाही शनि महाराज को बर्दाश्त नहीं, दूसरे लोगों पर अत्याचार करना शनि महाराज को बर्दाश्त नहीं, लेबर को सताना, किसी का किसी कंज्यूमर का पैसा गलत तरीके से ले लिया और रिजल्ट काम उनको दिया नहीं करके, शनि महाराज को ये बर्दाश्त नहीं। चाहे इसमें आप हो, हम हो, कोई भी व्यक्ति हो, जो भी इस प्रकार का कार्य करता है, निसंदेह आपको एक रिजल्ट देता हूं, आपको बताता हूं, अगर किसी से सौ रुपये का काम लिया है, सौ रुपये उससे लिए और दस रुपये उसकी वैल्यू है, नब्बे रुपये छोड़िए, एक सौ दस रुपये निकल जाएंगे आपके आने वाले कुछ समय के अंदर अंदर ही। शनि महाराज ऐसा चक्कर घुमा दे देते हैं। तो ये चीज़ें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, इनसे बचकर रखना चाहिए। मानसिक तनाव की स्थिति बढ़ी। बाकी तीस जून से लेकर के पंद्रह नवंबर तक शनि महाराज वक्री अवस्था में चले जाएंगे, और जब तक वक्र अवस्था शनि महाराज की रहेगी तो आपको चिंता करने की क्या बात है, वक्र अवस्था तो अच्छी है शनि महाराज की। वक्र अवस्था में शनि महाराज करेंगे एकादश भाव का फल, शनि महाराज करेंगे एकादश भाव का फल, यानी कि शनि महाराज की जो स्थिति रहेगी, शनि महाराज आपके लिए लाभ के योग बनाएंगे। शनि महाराज वक्र काल में आपके प्रॉफिट्स को बढ़ाएंगे। आपने प्रथम चरण में जो मेहनत करी उसका रिजल्ट आपको थोड़ा थोड़ा देना शुरू करेंगे, उस पर रिजल्ट में आपको प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाएगा। चिंताएं कई हद तक आपको ऐसे लगेंगी जैसे कोई चीज़ खुशी की आ जाती है व्यक्ति की चिंता में, तो एक समय के लिए चिंताओं को भूल जाता है। कुछ ऐसा ही आपके साथ में होगा, परंतु चिंताएं पूरी तरह समाप्त नहीं होंगी।
आपको काम में धीरे धीरे मुनाफा मिलेगा, थोड़ा सा कम स्पीड से मिलेगा परंतु मिलेगा। और एक अच्छी बात और भी है, जो लोग लव रिलेशन को लेकर के, वैवाहिक जीवन को लेकर के काफ़ी तनाव 2024 के लिए फेस करें तो शनि के साढ़े साती का जो वक्री काल रहेगा उन लोगों के लिए अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, विद्यार्थियों की अपॉर्चुनिटीज़ निकल सकती है। कंपटीशन में जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वक्र काल के अंदर, देखिए उनको कैसा लाभ मिलता है। वे लोग अच्छे अच्छे तरीके से अपना प्रयास करें, उनको निसंदेह अच्छा फल मिल सकता है। तो ये कुल मिला करके आपके बिजनेस के लिए, व्यापार के लिए, आकस्मिक जो आपके ऊपर प्रेशर चल रहा है, जो आपके काम के ऊपर लोड चल रहा है, उसको एकदम से प्रेशर, प्रेशर को ये कम कर देंगे साढ़े साती में, प्रथम चरण में। तो ये जानकारी मैंने आपको बताई कि क्या रहस्य है, क्या शनि की साढ़े साती है, क्या करवा सकती है प्रथम चरण में। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, हालांकि उपाय रह गए, उपाय बता देता हूँ आपको उपाय क्या करना है। तो देखिए, शनि की साढ़े साती है, हल्का तो है ही नहीं, शनि महाराज को हल्का ले लिया तो फिर भारी किसको लोगे। तो शनि महाराज की साढ़े साती है, सबसे पहले आप अपना एक कवच धारण करो प्रोटेक्शन के लिए, किसी भी ग्रह का आवरण हो, किसी भी ग्रह का दुष्प्रभाव हो, रुद्राक्ष कवच को धारण करने से दूर हो जाता है। रुद्राक्ष महादेव महाप्रभु का आशीर्वाद है, रुद्राक्ष के अंदर भगवान शिव की शक्ति है और इसीलिए भगवान शिव के अश्रुओं द्वारा जो चीज़ भगवान शिव के अश्रुओं द्वारा प्रकट हो रही हो उसके लिए आप क्या कहेंगे, उसको आप गले में धारण करें। परंतु आपकी जन्म कुंडली के आधार पर एक विशेष रुद्राक्ष कवच बनता है जिसकी जानकारी आपको हर कहीं नहीं मिल सकती और वह केवल आपको मिलती है तो बृहद पर्सनलाइज कुंडली से मिल सकती है जो आप हमसे आपको प्राप्त करनी होगी। और इसी के अलावा जो रुद्राक्ष उसके अंदर सजेस्ट होते हैं, जो रुद्राक्ष बताए जाते हैं, उन्हीं रुद्राक्ष का यानी कि चार या पांच रुद्राक्षों का कॉम्बिनेशन होता है, उन्हीं को कवच बना करके गले में धारण करना होता है। भगवान शिव के कृपा से आपके नौ के नौ ग्रहों में से जो भी ग्रह आपको पीड़ा दे रहा हो उसको वह कंट्रोल कर देता है, उसकी नेगेटिविटी एब्जॉर्ब कर लेता है और उसी से आपको तरक्की और आपके रास्ते खुलने शुरू हो जाते हैं। तो वही एकमात्र उपाय। और एक चीज़ और है कि आप रुद्राक्ष के बच्चों नहीं धारण करना चाहते, वैसे तो बताना चाहता हूँ तो भैया अगर कैंसर से पीड़ित व्यक्ति ही कैंसर की दवाई नहीं खाएगा तो क्या नजला बुखार और खांसी वाला खाएगा? तो अगर शनि के साढ़े सात ही है तो छोटे टाइम पीरियड के लिए नहीं, साढ़े सात साल के लिए धारण तो अवश्य करो, मैं फोर्सफुली भी कहूँगा आपको। दूसरा चीज़ कि अगर पूरा रुद्राक्ष का कवच नहीं करते तो केवल सात मुखी कर लो, सात मुखी शनि महाराज को ही रिप्रेजेंट करता है, तो सात मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से भी आपको शनि से संबंधित लाभ मिल सकता है और उनसे मिलने वाली नेगेटिविटी कम हो सकती है। तो मित्रों ये था आज की वीडियो के अंदर। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी उसको लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दें। माँ श्री विद्या आपका कल्याण करे। ओम श्री विद्या।